बच्चों welcome to Ritu ma'am's online class. बच्चों, आज हम आपकी पांचवी कक्षा की हिंदी की पाठ्य पुस्तक झिलमिल के पाठ 11 है ईदगाह का अभ्यास करेंगे और इसके शब्दार्थ भी देखेंगे। देखो, सबसे पहले शब्दार्थ करते हैं। लिखा है, आइए शब्दों के अर्थ जानें। देखिए, अभागिन अभागिन का मतलब क्या होता है? जीवन में जिसे दुख ही दुख मिला हो, ठीक है। जैसे अमीना है, अमीना को अभागिन बताया गया है क्योंकि उसके बेटे और बहू की मृत्यु हो चुकी है और घर में भी उसके खाने को कुछ भी नहीं है, तो उसे अभागिन बताया गया है। गत गत होता है बीता हुआ, जो बीत चुका। चकनाचूर मतलब नष्ट होना। प्रभात होता है सवेरा। बेसमझ का अर्थ है मूर्ख। भेंट भेंट का अर्थ है मुलाकात। भोली सूरत, ये तो पता ही होगा आपको, मतलब सीधी सादी शक्ल। मनोहर मनोहर का अर्थ है सुंदर। मूक मूक का मतलब गूंगा बिना आवाज के। रेला रेला होता है झुंड में चलते हुए लोग। चलिए, ये हो गए हमारे शब्दार्थ और अब हम करते हैं नंबर दो, पाठ से प्रश्न उत्तर। देखिए नंबर क्या प्रश्न, ईद के अवसर पर चारों तरफ का वातावरण कैसा होता है? हमने पढ़ा है ना, देखिए यहाँ पर हमने पढ़ा था कि कितना मनोहर, कितना सुहावना प्रभात है, वृक्षों पर अजीब हरियाली है, खेतों में रौनक, आसमान पर अजीब लालिमा है ना, ये पढ़ा था ना हमने। तो यही यहीं से हमारा उत्तर निकलेगा और लिखेंगे। देखो, ईद के अवसर पर चारों तरफ का वातावरण सुहावना, खेतों में अनोखी रौनक व हरियाली, आसमान पर लालिमा व चारों तरफ खुशी का माहौल होता है। ठीक है, वहीं से हमने इस उत्तर को लिखा। नंबर ख, अमीना का दिल क्यों कचोट रहा था? बताइए क्यों कचोट रहा था, याद है आपको? देखो, क्योंकि गांव के बाकी बच्चे तो अपने माता-पिता के साथ जा रहे थे और हामिद अकेला जा रहा था ना मेले में, इसलिए उसका दिल कचोट रहा था। क्योंकि लिखेंगे फिर हम यहाँ, क्योंकि गांव के अन्य बच्चे अपने माता-पिता के साथ जा रहे थे जबकि हामिद अकेला जा रहा था। देखिए अगला प्रश्न देखेंगे। गे नंबर, अभागिन अमीना अपनी कोठरी में बैठी रो रही है। अमीना को अभागिन क्यों कहा गया है? बताइए क्यों कहा गया है अमीना को अभागिन, याद है आपको? देखिए लिखा है ना यहाँ पर, अमीना अपनी कोठरी कोठरी में बैठी रो रही है, आज ईद का दिन है और उसके घर में दाना तक नहीं है। तो यहाँ लिखेंगे हम, अमीना को अभागिन इसलिए कहा गया है क्योंकि उसके बेटे और बहू की मृत्यु हो चुकी है और ईद के दिन भी उनके घर में खाने के लिए दाना तक नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट पेज पर चलते हैं।
नंबर घ प्रश्न, दोस्तों के खिलौने देखकर हामिद ने अपने आप को किस प्रकार समझाया? किस प्रकार समझाया था? याद है ना, जब वो मिट्टी के खिलौने देखता है तो सोचता है कि ये तो गिरकर चकनाचूर हो जाएंगे। तो देखो यहाँ पर हम लिखेंगे, दोस्तों के खिलौने देखकर हामिद ने अपने आप को समझाया कि ये मिट्टी के बने हैं, ये तो गिरते ही चकनाचूर हो जाएंगे। देखिए अगला प्रश्न है, बुढ़िया का क्रोध तुरंत स्नेह में बदल गया। अमीना को हामिद पर पहले गुस्सा और फिर स्नेह आने का क्या कारण था? क्या कारण था याद है ना, स्टोरी में पढ़ा था कि जब हामिद चिमटा लेकर आया था तो अमीना गुस्सा हो गई थी। उसने अपनी छाती पीट ली कि कैसा बेसमझ लड़का है, दोपहर होने तक कुछ खाया ना पिया, लाया क्या चिमटा, है ना। इसलिए अमीना को गुस्सा आ गया था क्योंकि वह सुबह से भूखा था, उसने कुछ खाया पिया नहीं था और चिमटा खरीद लिया। फिर जब हामिद ने कहा कि तुम्हारी उंगलियां तवे से जल जाती थी तो बुढ़िया का क्रोध तुरंत स्नेह में बदल गया। इसी को हम उस उत्तर में लिखेंगे। कैसे लिखेंगे देखो, हामिद पूरे दिन से भूखा था, फिर भी उसने खाने के बजाय चिमटा खरीदा, इसलिए अमीना, जो यहाँ पर लिखा हुआ है बुढ़िया, को उस पर गुस्सा आया। परंतु जब हामिद ने कहा कि दादी तुम्हारी उंगलियां तवे से जल जाती थी इसलिए मैंने यह लिया, तो उसका क्रोध तुरंत स्नेह में बदल गया। अब अगला प्रश्न देखिए, छह नंबर, हामिद ने मेले से चिमटा ही क्यों खरीदा? क्यों खरीदा था? अभी हमने बात की ना उसकी कि रोटी पकाते वक्त दादी की उंगलियां जल जाती हैं, यह सोचकर हामिद ने मेले से चिमटा ही खरीदा। ठीक है, यही लिखेंगे इसमें। अगला देखते हैं, अगले में क्या है, नंबर छः, कहानी को ध्यान से पढ़ें और क्रम से बताएं कि कौन सी घटना पहले घटी और कौन सी बाद में। देखो हमने कहानी पढ़ी थी ना, तो उसमें हमें ये बताना है इसमें कि कहानी के अकॉर्डिंग पहले कौन सा वाक्य आया, बाद में कौन सा, इस इन वाक्यों में से पहले कौन सी घटना घटती है। देखिए सबसे पहले इसमें लिखा है अमीना का दिल कचोट रहा है, अब खिलौनों की दुकान पर धावा होता है, गांव में हलचल है, बुढ़िया का क्रोध तुरंत स्नेह में बदल गया। ये तो काफ़ी बाद की बात है ना। छह पैसे की कीमत सुनकर हामिद का दिल बैठ गया, ईदगाह जाने वालों की टोलियां नजर आने लगी, उसके अब्बा जान रुपये कमाने गए हैं। इनमें से सबसे पहला क्या आता है? सबसे पहला वो बताते हैं ना कि गांव में हलचल है, जब वातावरण बताया जाता है उसके बाद, है ना, तो सबसे नंबर वन पर ही हम ये लिखेंगे। ठीक है, यहाँ पर हमें लिखना है क्रम में, तो हम यहाँ लिख देंगे। उसके बाद कहानी में क्या आता है, ये वाक्य हमने लिख दिया। उसके बाद आता है देखो, उसके अब्बा जान रुपये कमाने गए हैं, है ना, तो ये दो नंबर पर। यहाँ हम लिखेंगे इसे। अब उसके बाद क्या आता है देखिए, कहानी में आ, ये वाला है ना, अमीना का दिल कचोट रहा है। उसके बाद क्या होता है, देखो यहाँ पे है ना, अमीना का दिल कचोट रहा है। उसके बाद क्या आता है कि ईदगाह जाने वालों की टोलियां नजर आने लगी। ठीक है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे तीन नंबर और इसी वाक्य को यहाँ लिख देंगे। तीन नंबर लिख दिया है, आपको यह वाक्य यहाँ पर लिखना है। अब इसके बाद कौन सी, ये वाली बताई थी मैंने, चार नंबर। इसके बाद देखो कौन सी घटना होती है। अब जब ईदगाह जाने वालों की टोलियां नजर आने लगी, फिर बच्चे मेल मेले में पहुंच जाते हैं, देखते हैं फिर क्या होता है वहाँ। अब खिलौनों की दुकान पर धावा होता है ना, बच्चे धावा बोल देते हैं। तो ये कौन सा नंबर हुआ, पाँच नंबर। अब इसके बाद हामिद क्या देखता है, चिमटा देखता है ना, और छह पैसे की कीमत सुनकर हामिद का दिल बैठ गया, यहाँ छह नंबर। अब लास्ट बचा कि वो जब चिमटा दिखाता है तो बुढ़िया का क्रोध स्नेह में बदल जाता है, जब वह कहता है कि दादी आपकी उंगलियां जल जाती थी तवे से, है ना। ये सात नंबर ये हो गया और इनको आपको यहाँ सीरीज में लिखना है। तो आज के लिए बच्चों इतना ही काफ़ी है। ये देखिए यहाँ पर जगह तो काफ़ी कम है, तो आपको ये प्रश्न उत्तर अपनी कॉपी में लिख लेने हैं, ठीक है, बड़ी सुंदर सुंदर हैंडराइटिंग में। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाकी की एक्सरसाइज करेंगे उसमें। ओके, बाय बच्चों।